ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति आज 10 जून 2024 बाबा के महावाक्य मीठे बच्चे लक्ष को सदा सामने रखो तो दैवी गुड आते जाएंगे अब अपनी संभाल करनी है आसुरी गुडों को निकाल दैवी गुड धारन करने है मीठे बच्चे लक्ष को सदा सामने रखो तो दैवी गुड आते जाएंगे अब अपनी संभाल करनी है आसुरी गुडों को निकाल दैवी गुड धारन करने है प्रश्न आयुश्मान भव का वर्दान मिलते हुए भी बड़ी आयू के लिए कौन सी महनत करनी है उत्तर बड़ी आयू के लिए तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने की महनत करो जितना बाप को याद करेंगे उतना सतो प्रधान बनेंगे और आयू बड़ी होगी, फिर मृत्यू का डर निकल जाएगा याद से दुख दूर हो जाएंगे, तुम फूल बन जाएंगे याद में ही गुप्त कमाई है, याद से पाप कट जाते हैं आत्मा हलकी हो जाती है, आयू बड़ी हो जाती है ओम शान्ती, मीठे मीठे रुहानी बच्चों प्रती बाप समझा रहे हैं पड़ा भी रहे हैं, क्या समझा रहे हैं मीठे बच्चों तुमको एक तो आयू बड़ी चाहिए, क्योंकि तुम्हारी आयू बहुत बड़ी थी देड़ सो वर्स की आयू थी बड़ी आयू कैसे मिलती है तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने से जब तुम सतो प्रधान थे तो तुम्हारी आयू बहुत बड़ी थी अभी तुम उपर चड़ रहे हो जानते हो हम तमो प्रधान बने तो हमारी आयू छोटी हो गई है तंदरुस्ती भी ठीक नहीं थी बिल्कुल ही रोगी बन गए थे यह जीवन पुरानी है नई से भेंट की जाती है अभी तुम जानते हो बाप हमको बड़ी आयू बनाने की युकती बताते है मीठे मीठे बच्चों मुझे याद करोगे तो तुम जैसे सतो प्रधान थे बड़ी आयू वाले तंदरुस्त थे ऐसे फिर से बन जाओगे आयू छोटी होने से मरने का डर रहता है तुमको तो गैरंटी मिलती है कि सत्यूग में ऐसे अचानक कभी मरेंगे ने बाप को याद करते रहेंगे तो आयू बड़ी होगी और सब दुख भी दूर हो जाएंगे कोई भी किसम का दुख नहीं होगा और तुमको क्या चाहिए तुम कहते हो उँच पद भी चाहिए तुमको मालूम नहीं था कि ऐसा पद भी मिल सकता है अब बाप युक्ती बताते है ऐसे करो एम अबजेक्ट सामने है तुम ऐसा पद पा सकते हो यहाँ ही दैवी गुण धारन करना है अपने से पूछना है हमारे में कोई अवगुण तो नहीं है अवगुण भी अनेक प्रकार के है सिगरेट, पीना, चीची, चीजे, खाना यह अवगुण है सबसे बड़ा अवगुण है विकार का जिसको ही बैड केरेक्टर कहते है बाप कहते हैं तुम विशस बन गए हो अब वाइसलेस बनने की तुमको युक्ती बताते है इसमें इन विकारों को अवगुणों को छोड़ देना है कभी भी विशस नहीं बनना है इस जन्म में जो सुधारेंगे तो वह सुधार 21 जन्मों तक चलना है सबसे जरूरी बात है वाइसलेस बनना जन्म जन्मांतर का जो बोज सिर पर चड़ा हुआ है वह योगबल से ही उतरेगा बच्चे जानते हैं जन्म जन्मांतर हम विशस बने हैं अभी बाप से हम प्रतिग्या करते हैं कि फिर कभी विशस नहीं बनेंगे बाप ने कहा है अगर पते बने तो सोगुणा दंड भी खाना पड़ेगा और फिर पद भी फ्रस्ट हो जाएगा क्योंकि निंदा कराईना तो गोया उस तरफ विशस मनुश्यों की तरफ चला गया ऐसे बहुत चले जाते हैं अर्था धार खालेते हैं आगे तुमको पता नहीं था कि ये धंदा विकार का नहीं करना चाहिए कोई कोई अच्छे बच्चे होते हैं कहते हैं हम ब्रह्मचार में रहेंगे सन्यासियों को देख समझते हैं पवित्रता अच्छी है पवित्र और अपवित्र दुनिया में अपवित्र तो बहुत रहते हैं पाखाने में जाना भी अपवित्र बनना है इसलिए फोरण सनान करना चाहिए अपवित्रता अनेक प्रकार की होती है किसको दुख देना लड़ना जगड़ना भी अपवित्र करता व्य है बाप कहते हैं जन्म जन्मांतर तो तुमने पाप किया है वैसब आदतें अब मिटान है अभी तुमको सच्चा सच्चा महान आत्मा बनना है सच्चे सच्चे महान आत्मा तो ये लक्षमी नारायन ही है और कोई तो यहां बनना सके क्योंकि सब तमो प्रधान है गलानी भी बहुत करते हैं ना उन्हों को पता नहीं पड़ता कि हम क्या करते हैं एक होते हैं गु बाप हमको अभी समझदार बना रहे हैं, इसलिए उनको सब याद करते हैं, सबसे अच्छी समझ तुमको मिलती है कि पावन बनना है और फिर गुण भी चाहिए। देवताओं के आगे जो तुम महिमा गाते आए हो, अभी ऐसा तुमको बनना है, बाप समझाते हैं मीठे मीठे बच्चों, तुम कितने मीठे मीठे गुलगुल फूल थे, फिर काटे बन पड़े हो, अब बाप को याद करो तो याद से तुम्हारी आयू बड़ी होगी, जैसे नारत का मिसाल है, उनको कहा तुम लायक हो, उसने देखा कि बरूबर हम लायक नहीं है, बाप तुमको उंच बनाते हैं, बाप के तुम बच्चे हो न, जैसे कोई का बाप महराजा होता है, तो कहेंगे न, हमारा बाबा महराजा है, बाबा बहुत सुख देने वाला ह जो अच्छे स्वभाव के महराजा होते हैं उनको कभी क्रोध नहीं आता है अभी तो आइस्टे-ाइस्टे सब की कलाएं उतरती गई हैं सभी अवगुण प्रवेश करते गई हैं कला कमती होती गई है, तमो प्रधान की भी जैसे अंत आकर हुई है कितना दुखी हो पड़े हैं तुमको कितना सहन करना पड़ता है अभी अविनाशी सरजन द्वारा तुम्हारी दवाई हो रही है बाप कहते हैं ये पांच विकार तो गड़ी-घड़ी तुमको सताइंगे तुम जतना पुरशार्त करेंगे बाप को याद करने का उतना माया तुमको नीचे गिराने की कोशिश करती है तुम्हारी अवस्था ऐसी मजबूत होनी चाहिए जो कोई माया का तूफान हिला न सके रावन कोई और चीज नहीं है वा कोई मनुष्य नहीं है पांच विकारों रूपी रावन को ही माया कहा जाता है आसुरी रावन संप्रदाय तुमको पहचानते ही नहीं है कि आखरीन में ये है कौन ये बीके क्या समझाते है रियल्टी में कोई जानते नहीं ये बीके क्यों कहलाते है ब्रह्मा किसकी संतान है अभी तुम बच्चे जानते हो हमको वापिस घर जाना है ये बाब बैट तुम बच्चों को शिक्षा देते हैं आयुश्मान भव, धन्वान भव तुम्हारी सब कामनाय पूरी करते बरदान देते हैं परन्तु सिर्फ बरदान से कोई काम नहीं होता मेहनत करनी है, हर एक बात समझने की है अपने को राज तिलग देने के अधिकारी बनना है बाब अधिकारी बनाते हैं, तुम बच्चों को शिक्षा देते हैं, ऐसे ऐसे करो पहले नंबर की शिक्षा देते हैं, मा में कम याद करो मनर्श से याद नहीं करते हैं क्योंकि वह जानते ही नहीं तो याद भी रोग है कहते इश्वर सर्वयापी है फिर शिव बाबा को याद कैसे करेंगे शिव के मंदिर में जाकर पूजा करते तुम पूछो इनका अक्योपेशन बताओ तो कहेंगे भगवान सर्वयापी है पूजा करते हैं उनसे रहम मांगते हैं मांगते हुए फिर कोई पूष्ता परमात्मा कहां है तो कहते सर्वयापी है चित्र के सम्मुख क्या करते हैं और फिर चित्र सम्मुख नहीं तो कला काया ही चट हो जाती है भक्ती में कितनी भूले करते हैं, फिर भी भक्ती से कितना प्यार है, सिरीक्रश्ने के लिए कितना निरजल आधी करते हैं, यहां तुम पढ़ रहे हो और वै भक्त लोग क्या क्या करते हैं, तुमको अभी हसी आती है, ट्रामा अनुसार भक्ती करते कदम नीचे उतरते आये ह अभी ये है पुरुशोत्तम संगमयोग जिसका कोई को पता नहीं है अभी तुम पुरुशोत्तम बनने के लिए पुर्शार्त करते हो टीचर स्टूडेंट का सर्वेंट होता है न स्टूडेंट की सर्विस करते हैं गवर्मेंट सर्वेंट है बाब भी कहते हैं सेवा करता हूं तुमको पढाता भी हूं सभी आत्माओं का बाप है टीचर भी बनते हैं स्रश्टी के आदी मद्य अंत का ग्यान भी सुनाते हैं ये ग्यान और कोई मनुष्य में हो न सके कोई सिखला न सके तुम पुरशार्त ही करते हो कि हम ये मने दुनिया में मनुष्य कितने तमो प्रधान बुद्धी है बहुत खौफनाक दुनिया है जो मनुष्य को नहीं करना चाहिए वै करते हैं कितना खून डाका आदी लगाते हैं क्या नहीं करते हैं सौ परसेंट तमो प्रधान है अभी तुम फिर सौ परसेंट सतो प्रधान बन रहे हो उसके लिए युक्ती बताई है याद की यात्रा याद से ही विकर्म विनाश होंगे बाप से जाकर मिलेंगे भगवान बाप आते कैसे हैं ये भी तुम अब समझते हो इस रत में आये हैं ब्रह्मा के थुरू सुनाते हैं जो फिर तुम धारन कर औरों को सुनाते हो तो दिल होती है डारेक्ट सुने बाप के परिवार में जाएं यहां बाप भी है, मा भी है, बच्चे भी है परिवार में आ जाते हैं वह तो दुनिया ही आसुरी है तो आसुरी परिवार से तुम तंग हो जाते हो घर में जाएंगे तो फिर ऐसा परिवार नहीं होगा वहां तो देहधारी हो जाते हैं उस गोरक धंदे से निकल तुम यहां आते हो अब बाप कहते हैं देह के सब संबंद छोड़ो खुश्बुदार फूल बनना है फूल में खुश्बु होती है सब उठाकर खुश्बु लेते हैं अक्के फूल को नहीं उठाएंगे तो फूल बनने के लिए पुशार्थ करना है इसलिए बाबा भी फूल ले आते हैं ऐसा बनना है घर ग्रस्ट में रहते एक बाप को याद करना है तुम जानते हो ये दे के संबंदी तो खलास हो जाने है तुम यहां गुप्त कमाई कर रहे हो तुमको शरीर छोड़ना है कमाई करके और बहुत खुशी से हरसित मुखो शरीर छोड़ना है घूमते फिरते भी बाप की याद में रहो तो तुमको कभी थकावट नहीं होगी बाप की याद में अशरीरी हो कितना भी चक्र लगाओ भल यहां से नीचे आबू रोड तक चले जाओ तो भी थकावट नहीं होगी बाप कट जाएंगे, हलके हो जाएंगे तुम बच्चों को कितना फायदा होता है और कोई तो जान न सके सारी दुनिया के मनुष्य पुकारते हैं पतित पावण आकर पावण बनाओ फिर उनको महात्मा कैसे कहेंगे पतित को फिर माथा थोड़े टेका जाता है माथा पावण के आगे जुकाया जाता है कन्या का मिसाल जब विकारी बनती तो सबके आगे सिर जुकाती है और फिर पुकारती है हे पतित पावण आओ अरे पतित बने ही क्यों जो पुकारना पड़े सबके शरीर तो विकार की पैदाइस है न क्योंकि रावण का राज है अभी तुम रावण से निकल आये हो इसको कहा जाता है पुरुसोतम संगम यूग अभी तुम पुरुशार्थ कर रहे हो राम राज में जाने के लिए सत्यूग है राम राज सिर्फ त्रेता में राम राज कहें तो फिर सूर्वन्शी लक्ष्मी नारैन का राज कहा गया तो ये सब ग्यान अभी तुम बच्चों को मिल रहा है नए नए भी आते हैं जिनको तुम ग्यान देते हो लायक बनाते हो कोई का संग ऐसा मिलता है जो फिर लायक से नालायक बन पड़ते है बाप पावन बनाते हैं तो अब पतित बनना ही नहीं है जबकि बाप आया है पावन बनाने माया ऐसी जबरदस्त है जो पतित बना देती है हरा देती है कहते हैं बाबा रक्षा करो वह लड़ाई के मैदान में धेर मरते हैं फिर रक्षा की जाती है क्या यह माया की गोली बंदू की गोली से भी बहुत कड़ी है काम की चोट खाई गोया उपर से गिरे सत्यूग में सब पवित्र ग्रष्ट धर्म वाले होते हैं जिनको देवता कहा जाता है अभी तुम जानते हो बाप कैसे आये हैं कहां रहते हैं कैसे आका राजियोग सिखाते हैं दिखलाते हैं अरजुन के रत पर बैठ ग्यान दिया है फिर उनको सर्व्यापी क्यों कहते हैं बाप जो सुवर की स्थापना करते हैं उन्हें ही भूल गए हैं अभी वस सुएम अपना परजय देते हैं अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चो प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चो को नमस्ते धारना के लिए मुख्यसार पहला महान आत्मा बनने के लिए अपवित्रता की जो भी गंदी आत्ते हैं वह मिटा देनी है दुख देना, लड़ना, जगड़ना ये सब अपवित्र करतव हैं जो तुम्हें नहीं करने है अपने आपको रास्तिलक देने का अधिकारी बनाना है दूसरा, बुद्धी को सब गोरख धंदों से, देधारियों से निकाल, खुश्बूदार फूल बनना है गुप्त कमाई जमा करने के लिए चलते फिरते अशरीरी रहने का अभ्यास करना है बरदान, अपने शुब चिंतन की शक्ती से आत्माओं को चिंता मुक्त बनाने वाले शुब चिंतक मणी भव आज के विश्व में सब आत्माएं चिंता मणी हैं उन चिंता मणीयों को आप शुब चिंतक मणियां अपने शुब चिंतन की शक्ती द्वारा परिवर्तन कर सकते हों जैसे सूरे की किर्ने दूर दूर तक अंधिकार को मिटाती हैं ऐसे आप शुब चिंतक मणीयों की शुब संकल्प रूपी चमक वा किर्ने विश्व में चारों और फैल रही हैं इसलिए समझते हैं कि कोई spiritual light गुप्त रूप में अपना कार्य कर रही है यह touching अभी शुरू हुई है आखरेन ढूनते ढूनते इस थान पर पहुंच जाएंगे स्लोगन बाब दादा के direction को clear catch करने के लिए मन बुद्धी की line clear रखो अच्छा, ओम शान्ती, ओम शान्ती, ओम शान्ती